बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लाए हैं mooli paratha जो कि बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ एक आसान टिप के साथ बनाएंगे, जिससे आपके mooli paratha बनते वक्त नहीं फटेंगे। यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन किलो मूलियाँ। इन मूलियों को मैं, ये मोटे साइज़ की मूली थी, वो बड़ी थी, इसको मैंने दो हिस्सों में कर लिया था। इसको मैंने अच्छे से वॉश किया, पील किया, फिर हमने इसको कद्दूकश किया है। मूलियों को कद्दूकश करने के बाद ये सारी कद्दूकश हमने कर ली थी। इसको कद्दूकश करने के बाद हम इसका पानी अच्छे से निचोड़ेंगे। जितना अच्छा मूलियों का पानी निचोड़ेंगे आपकी रोटी उतनी अच्छी बनेगी। कुछ लोग क्या करते हैं, मूलियों को मलमल के कपड़े में या कॉटन के कपड़े में डाल के निचोड़ते हैं, जिससे वो पानी भी निकल आता है। वो तरीका भी ठीक है, लेकिन मैं इसको अच्छे हाथों की मदद से ही निचोड़ना पसंद करती हूँ और इससे ज़्यादा अच्छा भी निकलता है। ठीक है, यहाँ पे हम सारी मूलियाँ को पानी निचोड़ लेंगे। ये पानी निचोड़ लेंगे, ये देखें कितना पानी निकला, एक प्लेट पानी निकली भर के, और ये एक प्लेट मूलियाँ जो कि पानी निचोड़ने के बाद बनी है। यहाँ पे हमने एक फ्राई पैन लिया, इसके अंदर हम ये सारी मूलियाँ डाल लेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ एक ख़ास टिप क्या थी। वो एक ख़ास टिप यही थी कि मूलियों का पानी निचोड़ने के बाद भी अगर हम मूलियों को एक पैन में हल्का सा फ्राई करें, सोते सा करें, विदाउट ऑयल के ड्राई करें, तो तब भी ये बहुत अच्छे टेस्ट के साथ बनेंगी और जब हम बेलेंगे तो हमारी रोटी नहीं फटेगी और इसमें सारे जो इंग्रेडिएंट्स हम डालेंगे वो भी अच्छे से जान होकर मिक्स हो जाएंगे और पानी बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। अब ये देखिए मैं इसको खाली ड्राई कर रही हूँ। ठीक है, आपने भी इसको ड्राई करते रहना क्योंकि ये इसमें ऑयल बिल्कुल नहीं है और ये जो फ्राई पैन है तो ऐसा ना हो कि मूलियाँ इसके अंदर नीचे लगना शुरू हो जाए। यहाँ पे हमने लिया वन टेबल स्पून गरम मसाला, लाल मिर्च, सब्ज़ मिर्च, धनिया, कुटी हुई मिर्च, ज़ीरा और सूखा धनिया का पाउडर और नमक लिया है। इन सब चीज़ों को ये मैंने वन वन टेबल स्पून लिया था, आप लोग अपनी ज़रूरत के मुताबिक भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को डाल के हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जितने भी फ्लेवर्स हैं, उनका अरोमा है, वो हमारी जो मूली है उसके अंदर आ जाए। और ये देखें ये ड्राई हो रहा है लेकिन फिर भी इसके अंदर पानी नहीं है। इसको अच्छे से आपने मिक्स करना है। जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना अच्छे से एक तो पानी ड्राई होगा और ऊपर से टेस्ट भी उतना ही मज़ेदार आएगा। यहाँ पे थोड़ी सी हमने वन टीस्पून अजवाइन डाली है, मैं भूल गई थी डालना। यहाँ पे जब ये ड्राई हो गया तो मैंने वन टीस्पून इसमें अजवाइन डाल दी थी। तो अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें आपने किसी किस्म का ऑयल यूज़ नहीं करना और इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे बनाना है, ना स्लो ना हाई फ्लेम पे, जस्ट ओनली मीडियम फ्लेम पे। ये देखें अब मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें कोई पानी आपको नज़र नहीं आएगा। जैसे जैसे मैं इसको प्रेस कर रही हूँ इसमें कोई किसी किस्म का पानी ऊपर नहीं आ रहा। और ये देखें जो सॉस पैन, जो मेरा फ्राई पैन है वो बिल्कुल बिल्कुल ड्राई है। ये आप देख सकते हैं मेरा फ्राई पैन बिल्कुल ड्राई है, किसी किस्म का इसमें पानी नहीं है। जब इसमें मैंने चीज़ें भी ऐड की हैं तो भी इसमें पानी नहीं था। और इसमें हम ऑनियन का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। ठीक है, ये देखें कितना ड्राई है मेरा। अभी तक मैंने इसको बिल्कुल अच्छे से ड्राई कर लिया है, किसी किस्म का पानी ही नहीं है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल के ठंडा करेंगे। जब ये बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर पे हो जाएगा ठंडा, उसके बाद हम इसके पराठे बनाएंगे। ये देखें आप देख रहे होंगे मेरे फ्राई पैन में मैं जब निकाल रही हूँ किसी किस्म का इसमें पानी का ज़रा सा भी कुछ ये आपको वेट सा नज़र नहीं आ रहा, ड्राई फॉर्म में है। अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा फिर हम इसकी रोटियाँ बनाएंगे। जब हमने रोटियाँ बनानी है तो हमने कुछ लोग बड़े साइज़ की रोटी बेल के उसके ऊपर लगा के एक और पेड़ा रखते हैं। हमने यहाँ पे दो छोटे-छोटे पेड़े बनाने हैं। उसके बाद ये देखें ये मैं छोटी छोटी बेल रही हूँ और ज़्यादा पाउडर नहीं, खुश्का नहीं लगाना आपने, जो हमारा ड्राई फ्लोर होता है ना, इसको हमने इतना नहीं लगाना, बिल्कुल हल्का हल्का सा हमने इसको छोटी छोटी रोटियाँ बेलनी है। और यहाँ पे हमने अमेज़ा रखा है, ये देखें बिल्कुल ड्राई हमारा अमेज़ा है। और रोटियाँ भी दो छोटे छोटे मैंने पेड़े लिए थे और इनको मैंने गोल गोल सा बेल लिया है। खुश्का आपने कम लगाना है और इसको अच्छे से प्रेस करना है ताकि ये जो है अमेज़ा जो है बाहर ना निकले और अच्छे से प्रेस होने के बाद ये सेट हो जाएगा। दो मिनट के बाद आपने इसकी रोटी बनाना स्टार्ट कर देनी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने ख्यालात का इज़हार ज़रूर करें कि मेरी आपको वीडियो कैसी लगी और आप लोग कैसे बनाते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे रोटी बेल ली है और ये दरमियाने साइज़ की बहुत अच्छा सा पराठा बन गया। अब हम इसको ऑयल लगा के हमने इसको फ्राई किया है। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है, कहीं से भी आपको लग रहा है कि रोटी फटी है या कोई ख़राब हुई है, मोटी है, बिल्कुल एक जैसी बारीक है। और ये बारीक रोटी की निशानी ये होती है कि वो ईज़िली खुल जाती है। यहाँ पे हमने धनिया के साथ, धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है इसको और ज़ीरे वाले रायते के साथ बनाया। होप सो कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.